सुशान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है सुशान एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है सुशान ने कांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी सुशान ने अपनी को एक्टर का रेप किया कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है, उनको मारा गया है सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीजे बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्व्यूस पड़े हैं, कुछ डिरेक्टली भी बात की है पिताजी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभिशेक कपूर जिन्हों ने उन्हें लॉंच किया उनके साथ हाल ही में एक फिल्म की है केदाना उनका कहना है कि वह समाजिक रूप से की गई अपमान और बैज़ती नहीं सेहन कर पाया तो अब मैं आपको बताऊंगी के मुवी माफिय ने आफकी सिर्फ उनको बैंड किया था सिस्टेमाटिक कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइड आइटम आप इसलिए लिखते हैं क्योंकि आप जब जूट लिखना होता है आप आपको के अंगे इसको इगल एक्शन नहीं लिए सकता क्या आपका तो नाम हुँसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के भुंग्राले बाल है जिसको नेश्नल रवर्ड मिला हुआ है साइकोटिक है इस तरह से जो कि मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 अगस्ट 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुशान के बारे में लिखता है कि वह जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वह सबसे बड़ा नार्शिस्स से 16 दिसम्बर 2016 में मुंबई मीरर लिखता है कि सुषांत एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है 22 फरवरी 2019 को मुंबई मीरर लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषांत ने सकांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 अक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुषांत ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीडू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी ना जाने कितने अंगिनत जूट और ये जो बुद्धी जीवी जनलिस्ट है ये जो चील कवे गिद है जो मुवी माफिया के पाले हुए है ये इसको mental, emotional, psychological, lynching को जनलिजम कहते है मेरे बारे मैं अज़ तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सुतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस जनलिस्ट को अपर उसी राचार सीनियर जनलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलान किया गया कि इसकी फिल्म को बैंग किय जाए फ्लॉप किया जाए आपको तीन हजार जनलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पर केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद वो गाइब हो गए मेरी फिल्म रिलीज हो गाइब हो गए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियात पर खड़ा है और कभी आवास नहीं आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में यह क्यो जाग तुदिग दिखित